नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। इस वीडियो में बात करने वाले हैं छत्तीसगढ़ के बस्तर जगदलपुर में कई पदों पर संविदा भर्ती हेतु विज्ञापन जारी किया गया है। इसके लिए कौन-कौन आवेदन कर सकते हैं, कितना पढ़ा लिखा होना चाहिए, आप लोगों को महीने में कितना सैलरी दिया जाएगा और इसके लिए आप लोग कब से कब तक आवेदन कर सकते हो। इसके साथ ही साथ मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन और आवेदन पत्र आप लोग कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो वीडियो को शुरू करते हैं। आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हो कार्यालय कलेक्टर जिला बस्तर जगदलपुर छत्तीसगढ़। विज्ञापन कोविड 19 संक्रमण की स्थिति को देखते हुए बस्तर जिले के स्वास्थ्य केंद्रों में मानव संसाधनों के सुदृढ़ीकरण एवं कोविड 19 के रोकथाम हेतु डिमरापाल मेडिकल कॉलेज जगदलपुर, महारानी जिला चिकित्सालय जगदलपुर एवं स्थानीय कार्यालय द्वारा स्थापित कोविड केयर सेंटर में संविदा दर पर चिकित्सा अधिकारी, microbiologist, lab technician, lab attendant, data entry operator, CT technician एवं एमपीडब्ल्यू पुरुष नियुक्ति प्रक्रिया हेतु विज्ञापन जारी किया जाता है। आगे बढ़ते हैं। संविदा भर्ती हेतु कार्यालय के ईमेल आईडी से आवेदन पत्र आमंत्रित कर मेरिट के आधार पर चयन किया जाना है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने सही सुना है, जो आप लोगों का जो चयन होगा, सिलेक्शन होगा, वो मेरिट लिस्ट के आधार पर किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं। पद का नाम आप लोग पढ़ सकते हो मेडिकल ऑफिसर। श्रेणीवार रिक्त पदों की संख्या आप लोग देख सकते हो। सामान्य वर्ग के लिए पाँच पद है, ओबीसी के लिए तीन है, एससी के लिए एक है, एसटी के लिए चौदह है और जो टोटल पदों की संख्या है वो तेईस है। शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए ये आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हो, MBBS with registration in CG council. एक महीने में कितना वेतन दिया जाएगा वो आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हो, अंठावन हजार एक सौ से लेकर एक लाख रुपए तक। माइक्रोबायोलॉजिस्ट के लिए सामान्य वर्ग के लिए एक पद है, टोटल पदों की संख्या एक है। शैक्षणिक योग्यता देख लेते हैं, एमएससी माइक्रोबायोलॉजिस्ट और दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। महीने में पैंतीस हजार रुपये दिया जाएगा। लैब टेक्नीशियन के लिए सामान्य वर्ग के लिए आठ पद है, ओबीसी के लिए पाँच पद है, एससी के लिए एक पद और एसटी के लिए तेईस पद है। टोटल पदों की संख्या सैंतीस है। शैक्षणिक योग्यता आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हो बीएमएलटी या फिर डीएमएलटी और इसके साथ साथ एक साल का pathology technician course with registration in CG paramedical council से होना चाहिए। सैलरी दिया जाएगा चौदह हजार रुपये। लैब अटेंडेंट के लिए सामान्य वर्ग में एक पद है, टोटल पदों की संख्या एक है। शैक्षणिक योग्यता बारहवीं पास इन बायोलॉजी से होना चाहिए। इसके साथ ही साथ दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। सैलरी दिया जाएगा बारह हजार रुपये। सामान्य वर्ग के लिए दो पद है, ओबीसी के लिए दो पद है और एसटी के लिए छह पद है। टोटल पदों की संख्या दस है। शैक्षणिक योग्यता आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हो, twelfth pass, MPW course pass with registration in paramedical council. Salary दिया जाएगा बारह हजार रुपये। डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए सामान्य वर्ग में दो पद है, ओबीसी के लिए एक पद है और एसटी के लिए पाँच पद है। टोटल पदों की संख्या आठ है। शैक्षणिक योग्यता graduate with at least one year diploma computer application में होना चाहिए। सैलरी दिया जाएगा दस हजार रुपये। सीटी टेक्नीशियन के लिए सामान्य वर्ग में एक पद है और एसटी के लिए एक पद है। टोटल पदों की संख्या दो है। शैक्षणिक योग्यता diploma certificate in CT technician course along with registration in CG paramedical council. Salary दिया जाएगा पच्चीस हजार रुपये। आवेदन पत्र के संबंध में कुछ जानकारी पढ़ लेते हैं। कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जगदलपुर छत्तीसगढ़ के ईमेल आईडी में आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। इच्छुक अभ्यर्थी दिनांक बाईस चार दो हज़ार इक्कीस से उनतीस चार दो हज़ार इक्कीस तक कार्यालय के ईमेल आईडी में अपना आवेदन पत्र भरकर आवश्यक दस्तावेजों प्रमाण पत्रों को स्वयं प्रमाणित कर भेज सकते हैं। अपूर्ण एवं त्रुटिपूर्ण आवेदन मान्य नहीं किए जाएंगे, उसे निरस्त कर दिया जाएगा, जिसकी संबंधितों को पृथक से सूचना नहीं दी जाएगी। आगे बढ़ते हैं चयन प्रक्रिया के संबंध में दिशा निर्देश। पद पूर्णतः अस्थायी होगा। पद स्थापना नियुक्ति तिथि से आगामी तीन माह हेतु किया जाएगा एवं कोविड 19 की स्थिति को देखते हुए आवश्यकता अनुसार सेवा अवधि में वृद्धि की जा सकती है। आवेदक को आवेदन पत्र पूर्णतः भरकर सभी संलग्न दस्तावेजों को स्वयं प्रमाणित किया जाना अनिवार्य होगा। आयु सीमा देख लेते हैं। आवेदक की उम्र 1 जनवरी 2021 को न्यूनतम अठारह वर्ष होनी चाहिए। आगे पढ़ते हैं, आवश्यक दस्तावेज देख लेते हैं क्या-क्या होना चाहिए। बारहवीं अंक सूची एवं दसवीं की अनुसूची, जन्म तिथि के प्रमाण हेतु ग्रेजुएट स्नातक की अंक सूची, डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए सभी पद हेतु निर्धारित शैक्षणिक योग्यता संबंधित प्रमाण पत्र, सक्षम अधिकारी द्वारा प्रदेय जाति प्रमाण पत्र एवं मूल निवास प्रमाण पत्र, रोजगार कार्यालय का जीवित पंजीयन क्रमांक एवं दिनांक। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो जो आवेदन पत्र है वो नोटिफिकेशन के साथ संलग्न है। आप लोग इसे डाउनलोड कर सकते हो। और दोस्तों अगर आप लोगों को इसके बारे में और अधिक जानकारी चाहिए तो आप लोग ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है डाउनलोड करके पढ़ सकते हो। उसके बाद ही आप लोग इसके लिए अप्लाई करें। ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड करने के लिए आप लोगों को अपना गूगल ब्राउज़र ओपन कर लेना है और यहाँ पर टाइप करना है Bastar dot G O V dot in और एंटर कर देना है। और दोस्तों आप लोगों के सामने जो ऑफिशियल वेबसाइट है ओपन हो जाएगा। आप लोगों को नोटिस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप लोग यहाँ पर सेकंड नंबर में देख सकते हो भर्ती पे क्लिक कर देना है आप लोगों को। दोबारा से आप लोगों के सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। आप लोग यहाँ देख सकते हो प्रारंभिक तिथि बीस चार दो हज़ार इक्कीस, अंतिम तिथि उनतीस चार दो हज़ार इक्कीस। आप लोग यहाँ पर शीर्षक पढ़ सकते हो, विवरण पढ़ सकते हो। और अगर आप लोगों को नोटिफिकेशन और आवेदन पत्र डाउनलोड करना है तो आप लोगों को यहाँ पर क्लिक कर देना है।
और दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हो जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो डाउनलोड हो चुका है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। इसके साथ ही साथ जो आवेदन पत्र है वो भी डाउनलोड हो चुका है। तो उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप लोग चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसी काम की वीडियो ज़रूरतमंद लोगों तक पहुंच सके। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आप लोगों को कोई सवाल है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आप लोगों के सवालों का जवाब दे सकें। धन्यवाद।